नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है 11 मार्च और सुबह के दस बज के पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट हो रहा है, लाइव मार्केट ओपन है। जैसे कि अपने एक सीरीज चली थी जिसमें हम PennyShare को कवर कर रहे थे, तो आज एक और PennyShare में कवर कर रहा हूँ जिसके अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है तेजी का। क्यों वजह है तेजी की और कैसा रहेगा इसका मूवमेंट, क्या है शेयर के अंदर और कितनी अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेंगी, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे आपको नए नए वीडियो की अपडेशन मिलती रहे। तो कंपनी का नाम है H D I L, H D I L housing development and infrastructure limited. तो housing development infrastructure and limited के बारे में बात करेंगे तो मुंबई कहाँ की कंपनी कहाँ की, कंपनी मुंबई बेस्ड कंपनी है। तो बेसिकली ये देख सकते हैं हाउसिंग के अंदर यानी इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट के अंदर इस तरह के टावर्स बनाती है। तो मुंबई के अंदर इनका सबसे ज़्यादा वर्किंग एरिया, वर्किंग काम्स है, ठीक है ना। मुंबई के अंदर देख सकते हैं ये तीन चार टावरों के नाम दे रखे हैं, इस तरह के टावर्स ये बनाते हैं। तो रेसिडेंसी पार्क्स टू इनका ये, तो इस तरह के इनके डेवलपमेंट, इस तरह का डेवलपमेंट ये करते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम लोग करते हैं। तो कंपनी तो काफ़ी अच्छी है, बट कंपनी के अंदर क्या हुआ, कंपनी गई कर्जे में, यानी कर्जे में जाने के बाद कंपनी चल रही है इंसॉल्वेंसी के अंदर, कंपनी चल रही है। लास्ट टू ईयर से इंसॉल्वेंसी के अंदर आ गई थी, 2019 के अंदर आ गई थी। उसके बाद से इसमें एनसीएलटी के अंदर इसका केस चला गया, तो उसके बाद से शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिली। तो सबसे पहले हम चलते हैं इसका मार्केट कैप समझते हैं, फिर उसके बाद थोड़ा धीरे धीरे करके आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए housing development and infrastructure limited, तो कंपनी nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड है, एक बात क्लियर है। अब देखिए इसका मार्केट कैप देखेंगे तो आज की डेट में पहले अच्छा खासा मिड कैप कंपनी थी, आज की डेट में मार्केट कैप है दो सौ छियासी करोड़ रुपए का stock आर ओ से जीरो हो गया है। बुक वैल्यू इसकी माइनस में जा चुकी है सैंतालीस पॉइंट सैंतालीस पॉइंट पाँच पैसे की। डिविडेंड कंपनी ने फेस वैल्यू इसका अभी भी दस रुपये का है। अब देखिए कंपनी के अंदर सारे नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि देखिए कंपनी के जो क्वार्टर क्वार्टरली रिजल्ट है वो भी आप देख सकते हैं। जो रिजल्ट है 2021 यानी 2020 के अंदर लास्ट रिजल्ट अपडेट हुआ था, उसके बाद से रिजल्ट भी अपडेट नहीं हुए हैं। आप देख सकते हैं दो साल के अंदर कंपनी एनसीएलटी के अंदर इंसॉल्वेंसी के अंदर चली, जिस वजह से कंपनी का कार्य तो हो रहा है, छोटा मोटा कार्य हो रहा है, बाकी कंपनी अच्छे खासे कर्जे में, इंसॉल्वेंसी को अब रिजॉल्व होने के लिए जैसे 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 स्टेप लिए जा रहे हैं उसका आपको फ़र्क देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं आप। तो ये फ़र्क देखने को मिला हमारे को, और कोई फ़र्क नहीं है। कंपनी कर्जे में जा रही है। और देखेंगे 2019 के बाद से कोई इसके अंदर क्वार्टरली रिजल्ट या ईयरली रिजल्ट अनाउंस नहीं किया गया है, क्योंकि उस जो 2019 में कंपनी अच्छे खासे कर्जे में आ गई थी, एनसीएलटी के अंदर इसका केस जा चुका है, तो अभी भी एनसीएलटी के अंदर इसका केस चल रहा है, बट शेयर के अंदर मूवमेंट है, मूवमेंट की वजह भी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन भी हो जाएगी। देखो उस टाइम पर 2019 के अंदर इनके शेयर होल्डिंग देखेंगे तो प्रमोटर के पास थी इकतालीस पॉइंट पिचासी, यानी आप देख सकते हैं प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे थे 2016 के बाद से इसमें कंटिन्यूसली प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाना स्टार्ट कर दी थी। और एफ I की होल्डिंग देखेंगे सोलह पॉइंट तिरसठ और डी I की होल्डिंग जीरो पॉइंट सड़सठ और पब्लिक की होल्डिंग चालीस पॉइंट छियासी। तो ये वजह होती है। देखिए हमें क्या होता है कि हम देखते हैं कि छोटे शेयर होते हैं ना, PennyShare होते हैं, उनके अंदर हम देखते हैं आज बढ़ रहा है ठीक है, इसमें बाय करके बैठ जाते हैं। हमें यही नहीं पता होता हम क्यों बाय कर रहे हैं, कंपनी वर्किंग में है या नहीं है, कंपनी के ऊपर कोई केस तो नहीं चल रहा है, कंपनी कर्जे में तो नहीं, ये सब कुछ हम नहीं देखते। हम देखते हैं शेयर की फेस वैल्यू देखते हैं, शेयर कितने पे ट्रेड कर रहा है, दस रुपये से नीचे है, हमारे बजट का अकॉर्डिंग आता है, चलिए इसमें इन्वेस्ट कर लीजिए। अब देखिए जैसे ये कंपनी है, अब इस कंपनी के अंदर अपर सर्किट लग रहा है, अपर सर्किट की वजह भी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो देखिए दो हज़ार बीस के दिसंबर बीस के बाद से इसके अंदर रिजल्ट ही अनाउंस नहीं हुए, इसकी अर्निंग ही शो नहीं हो रही है, बट शेयर आज भी अपर सर्किट में, तो इसकी वजह जानते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि कंपनी को मैंने बताया ये एनसीएलटी में चलता है, इंसॉल्वेंसी में, यानी केस चल रहा है उसके ऊपर, कर्जे में कंपनी घाटे में जा चुकी है पूरी तरह से। अब कंपनी को घाटे से वापस लाने के लिए क्या कर रहे हैं, इसके लिए रेजुलेशन प्लान लाया जा रहा है। तो रेजुलेशन प्लान कब आया था, एक रेजुलेशन प्लान आया था अट्ठारह फरवरी को, इन्होंने nse bse पे अपडेट किया अपना लेटर के रेजुलेशन प्लान के लिए बात चल रही है, ठीक है ना, ये इनका लेटर अपडेट हुआ। फिर इन्होंने फिर इन्होंने अपडेट करा बाईस फरवरी को, इन्होंने फिर रेजुलेशन प्लान के लिए अपडेशन डाली कि ये इस तरह की हमारी बात हो रही है, बोर्ड ऑफ मीटिंग एक्सचेंज के साथ हमारी मीटिंग हो रही है। तो ये देख सकते हैं, तो इनकी मीटिंग हुई है, जो इनके मिनट्स बताए जा रहे हैं मीटिंग के वो हैं। अब देखिए इसके अंदर न्यूज़ क्या आ रही है जिस वजह से मैं शेयर के अंदर तेजी है वो देखते हैं। तो जो न्यूज़ है इसकी वो समझते हैं सबसे पहले। तो इसके अंदर क्या न्यूज़ देखने को मिली हमारे को, चार मार्च को न्यूज़ देखने को मिली हमारे को, यानी कि जो बोर्ड मीटिंग तीन तारीख को अपडेशन आ गई थी, चार मार्च को हमारे पास एक अपडेशन आई कि अदानी प्रॉपर्टीज़ है leads by race race to buy D H D I L. तो आप देख सकते हैं जो इसको कंपनी एक्वायर करने की बात चली, देखिए जिस भी कंपनी के साथ आप देखिए, चाहे रिलायंस का नाम जोड़ जोड़ लीजिए, चाहे टाटा वेंचर का नाम जोड़ लीजिए, चाहे अदानी अदानी ग्रुप का, तो इन सेगमेंट का किसी भी कंपनी जो छोटी कंपनी के लिए बाय करते हैं यानी एक्वायर करते हैं, तो वहाँ देखेंगे आप उन शेयरों में ऑटोमेटिक आपको तेज़ी देखने को मिल जाती है, क्योंकि आपको पता ही नाम है, ब्रांड है, जैसे अदानी एक ग्रुप है, एक कंपनी, एक वेंचर के साथ काम करता है, आपको पता है कि अदानी ट्रस्ट वर्दी है, अदानी जिसको भी एक्वायर करेगी तो उसे भी अपना घाटे से मुनाफे में ले आएगी। तो आपको ट्रस्ट है इन ब्रांडों के ऊपर। जैसे ही इन ब्रांडों का नाम ऐसे पैनी शेयरों के अंदर आता तो आपको लगता है कि अब तो शेयर चल पड़ेगा, शेयर के अंदर तेजी देखने को मिलेगी। अब देखिए इसके अंदर क्या हुआ, अदानी प्रॉपर्टी ने सबसे आगे जो अदानी प्रॉपर्टी की बोली लगी हुई है इस कंपनी को खरीदने की रेजुलेशन प्लान के अंदर, तो अदानी पावर, अदानी प्रॉपर्टीज की लगी हुई है, ठीक है। सेकेंडली HousingDevelopment&InfrastructureLtd के अंदर जो डील बोली लगी हुई है अदानी प्रॉपर्टीज के लगी है। और सेकंड एप्लीकेशन जो बो, बोलीज लगी है कंपनी को खरीदने की वो है शारदा कंस्ट्रक्शन की भी लगी हुई है and corporation B right real estate की भी लगी है। तो इन कई सारी कंपनियों के देख सकते हैं Devland and housing the prop इनकी भी बोली लगी हुई है, यानी पाँच छः कंपनी की बोली लगी है, बट उसमें दो नाम दो नाम है जो मेन है, एक है अदानी, दूसरा है शारदा कंस्ट्रक्शन। तो दोनों कंपनी काफ़ी अच्छे, दोनों कंपनी के वर्किंग भी काफ़ी अच्छे हैं। तो अब देखिए अदानी प्रॉपर्टी अदानी प्रॉपर्टी ने जो अपना इसके जो एक्वायर करने की कंपनी जो मिड मिड फरवरी के अंदर इन्होंने बोली लगाई थी, ठीक है ना। अब ये बोली पे ऊपर काम चल रहा है, अभी कंपनी ने खरीदा नहीं है। तो अदानी ने जो अदानी स्टेट ने जो फेल करा है क्लेम तो वो करा है दो सौ पचासी करोड़ रुपए का, ठीक है। और एक और क्लेम करा है इन्होंने चार चौदह हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का। बहुत are claim admit by the resolution professional professional. तो इन्हों का टोटल जो वैल्यू लगाई गई है इन्होंने कंपनी खरीदने के, एक तो लगाई है दो सौ पचासी करोड़ की, एक लगाई इन्होंने चौदह हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की। तो इस पे बात चल रही है अभी, क्योंकि देखिए जो एनसीएलटी के अंदर जो केस जाता है, जो लास्ट केस गया था सितंबर में क्या था वो रिजेक्ट हुआ था, उसमें बोली कम लगाई थी, ठीक है ना। और जो इसके पीरियड बढ़ाए गए थे, यानी कि जो एनसीएलटी के अंदर केस की हेयरिंग जो होती है उसके अंदर डेट बढ़ गए तीन सौ सात, तीन सौ, सात सौ तीस दिन का होता है। तो देखिए एनसीएलटी के अंदर केस जाने का मतलब होता है कंपनी को कर्जे से निकालना भी है और जो शेयर होल्डर का भी ध्यान रखा जाता है, इन सब चीज़ों के ऊपर बात चल रही होती है। अब क्या है कि अब जो जैसे भी अभी बस ये न्यूज़ आई है कि ये लोग एक्वायर कर रहे हैं, बोली लगा चुके हैं, जिसमें नंबर वन की बोली चल रही है अभी अदानी प्रॉपर्टीज़ की। तो जिस वजह से इसके अंदर, और न्यूज़ कब की बता रहा हूँ मैं, चार मार्च की। तो अब देखिए हम चलते हैं आज के दिन में trading सेशन कैसा चला इसका वो समझते हैं सबसे पहले। तो HousingDevelopment&InfrastructureLtd, तो आज की डेट में मोटा मोटा अभी भी ये मोटा मोटा साढ़े चार परसेंट तेजी के साथ, यानी अपर सर्किट लगा के चल रहा है इस टाइम पे शेयर। आज ये ओपन होता पाँच रुपये नब्बे पैसे पे, पाँच का पाँच रुपये नब्बे पैसे का हाई मारा, लो मारा पाँच रुपये नब्बे पैसा। इसका फिफ्टी टू हाई देखेंगे हम सात रुपये दस पैसे का, फिफ्टी टू लो इसका चार रुपये जीरो पाँच का, जीरो चार रुपये पाँच पैसे का। तो आप देखिएगा चार रुपये से लेके सात रुपये यानी तीन रुपये के बीच में ये शेयर काफ़ी टाइम से अप, अप एंड डाउन कर रहा है। अब देखिए पाँच दिन के अंदर इसने हमारे को उन्नीस परसेंट रिटर्न दे चुका है, यानी मोटा मोटा बीस परसेंट रिटर्न दे चुका है पॉजिटिव में। वन मंथ के अंदर साढ़े अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिए, सिक्स मंथ के अंदर इसने अभी तक हमारे को साढ़े उनतीस परसेंट दिए, ईयर टू डेट के अंदर डेढ़ परसेंट रिटर्न दे चुका है अभी तक ये। अभी मैंने आपको बताया कि इस न्यूज़ जो निकल गई है वो न्यूज़ निकल के थी चार मार्च को। अब हम चलते हैं इसके चार्ट पे। एक चार्ट पे देखेंगे एक करेक्शन होती है, बार बार अपर सर्किट लगता है, लोअर सर्किट लगता है। आप देखिए कंपनी के अंदर धंधा हुआ ही नहीं दो हज़ार उन्नीस के बाद से, बट फिर भी क्या होता है बहुत से लोग इसमें प्रमोटर जो है इसको इसके साथ यानी कि जो बहुत से यानी कि इसमें बल्क बाइंग करेंगे, जो डोमेस्टिक investor आते हैं, बड़े-बड़े investor आते हैं, वो इसमें छोटे शेयरों के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, तीन चार दिन अपर सर्किट लगता है, वो अपना प्रॉफिट करके निकाल लेते हैं और हम उस टाइम पर ट्रैप हो जाते हैं। क्योंकि जब इसमें अपर सर्किट आता है तो अपर सर्किट लगता है, लोअर सर्किट लगता है तो लोअर सर्किट लगता है, करेक्शन की गुंजाइश ही नहीं मिलती है। बट इस शेयर के अंदर आपको करेक्शन समय समय पर देखने को मिली है। अब देखिए जो न्यूज़ आई थी वो आई थी तीन मार्च को निकली होगी, आउटकम पूरा चार को अपडेट हुआ। देखिए तीन मार्च को यहाँ पे करेक्शन होना स्टार्ट हो गई थी, यानी तेजी के दमखम देखने को मिल गए। जब से इसमें जो न्यूज़ निकल गई है, अदानी का नाम जुड़ा है, जब से इसके अंदर तेजी देखने को मिली है। अब समझिए, अदानी ने इसको बोली लगाई, अभी खरीदा नहीं है, एनसीएलटी में केस लगा हुआ है, अभी क्लियर नहीं है कि, कि कंपनी खरीद ली गई है, बोली में आगे है। जब एनसीएलटी जब अप्रूव करेगी जब भी तो होगा। अब क्या पता, जैसे उत्तम वैल्यू, उत्तम वैल्यू स्टील था, ठीक है, तो उत्तम वैल्यू स्टील के अंदर भी रेजोल्यूशन प्लान जब आया तो जब दस पैसे पर शेयर और डेढ़ पे तीन पे पहुंच चुका था, उस टाइम पे क्या हुआ था, उत्तम वैल्यू के अंदर जब रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव हुआ था तो उस टाइम पर उन्होंने सारे शेयर वाइप आउट कर दिए थे, यानी जो शेयर होल्डर था वो जीरो कर दिए थे उन्होंने सारे शेयर, जिसके बाद जो शेयर था उन्होंने जीरो कर दिए थे। एनसीएलटी का अभी तक अप्रूवल नहीं आई है कि जो जिनका शेयर होल्डिंग था उन्होंने कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा। तो अभी तो रेजोल्यूशन प्लान पूरा आउटकम भी नहीं निकला, रेजोल्यूशन प्लान के अंदर क्या डाला, बस बोली दिखाई कि बोली हुई है। तो दोस्तों मेरा कहना मतलब यह है कि जो PennyShare होते हैं इसके अंदर कंपनी ना तो वर्किंग है, एनसीएलटी के अंदर इंसॉल्वेंसी के अंदर केस चल रहा है, अभी एनसीएलटी ने अप्रूव नहीं किया है, अदानी का नाम जुड़ा है बट अदानी ने अभी कंपनी एक्वायर नहीं करी है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास शेयर है, अगर आप अभी भी प्रॉफिट में तो निकलना चाहते हो तो निकल जाइए, बट अपने रिस्क पे से होल्ड करना तो होल्ड करिए। मेरा मानना इसमें अवॉइड करिए फ्रेश बाइंग करने के लिए। अभी शेयर के अंदर कोई भी ऐसा मूवमेंट देखने को नहीं मिला है कि ये आपको मल्टी बैगर बनाएगा। हाँ, मल्टी बैगर जरूर बनेगा शेयर, अगर अदानी का इसमें पूरा एक्वायरेशन हो जाएगी, यानी अदानी से एक्वायर करेगी तब इसमें होगा। मगर रेजुलेशन प्लान जब निकल के आएगा उसके अंदर शेयर होल्डरों के लिए क्या प्लान है वो भी तो देखना जरूरी है। क्या पता कंपनी शेयर होल्डर को जीरो कर दे, वाइप आउट कर दे, तो सब चीज़ें देखनी पड़ती है। क्या पता शेयर डीमर्जर होगा, फिर रीलिस्टिंग होगी शेयर की, काफ़ी चीज़ें होंगी इसके अंदर। तो ऐसे शेयरों से अवॉइड करिए। ये PennyShare है, अगर आपका अभी प्रॉफिट हो तो निकल जाइए, क्योंकि जब रेजुलेशन प्लान अप्रूव हो जाएगा फाइनल, उसके बाद जब शेयर होल्डर की बात आएगी तो शेयर होल्डर के लिए रेजुलेशन प्लान के अंदर क्या है वो देखने वाली बात होती है। तो अभी तो आपको मेरा मानना क्या है, अगर आपके पास है प्रॉफिट में तो निकल जाइए, फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है, ऐसे शेयरों को अवॉइड करना है। PennyShare होते हैं बट ऐसे PennyShare नहीं जो रेजुलेशन के अंदर होते हैं, ठीक है ना। इंसॉल्वेंसी वाले शेयरों के अंदर आप बिल्कुल ही बाय मत करिए, बिल्कुल ही investment करिए, क्योंकि जब इनके प्लान आउटकम निकलता है तो उसके अंदर कभी-कभी जीरो भी हो जाते हैं शेयर सारे। तो अभी अवॉइड करिए, अगर अच्छा खासा प्रॉफिट में तो निकल जाइए।
और इन्वेस्ट करने के पर्पज से ये शेयर अभी है नहीं। जब फ्यूचर में ऐसा तो है नहीं कि आज ही एकदम से मल्टी बैगर बन जाएगा, जब टाइम होगा तो इसमें फिर से फ्रेश बाइंग कर लेंगे। और भी शेयर चल रहे तो PennyShare है जिनके अंदर कंपनी वर्किंग है, आप उनमें इन्वेस्ट करिए ना, उनके साथ अपने कैपिटल ग्रो करिए ना, बट ऐसे शेयरों को अभी अवॉइड करिए। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी जा, दी गई जानकारी से आप सहमत हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.